MI versus CSK Mumbai Indians versus Chennai Super Kings IPL का गाइस मैच नंबर 33 और गाइस ये वही दो टीमें हैं जो लास्ट सीजन तक बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस दे के आ रही थी, बट इस वाले सीजन में गाइस इनको विनिंग नहीं मिल पा रही। चेन्नई सुपर किंग्स की बात करें तो लास्ट मैच गाइस इनका काफी अच्छा गया था, लगभग जीत ही जाती, बट वो मैच भी वो हार गई। और वहीं अगर मुंबई इंडियंस की बात करें तो अभी तक एक भी मैच विन नहीं करी है। तो ये वाला मैच गाइस दोनों ही टीमों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये वाला मैच ये विन नहीं करेंगे तो फिर इनको टॉप चार में जगह बनाना लगभग खत्म हो जाएगा। अब गाइस देखिए दोनों टीमों के लिए ये वाला मैच इंपॉर्टेंट है, तो काफी चेंजेस भी गाइस इस वाले मैच में होने वाले हैं। चेन्नई की तरफ से गाइस क्या चेंजेस हो सकते हैं अपन इस वीडियो में बात करेंगे। मुंबई इंडियंस की तरफ से क्या चेंजेस हो सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। साथ में अपन बात करेंगे कि जब दोनों टीमें आपस में खेलती है तब इनके प्लेयर्स का रिकॉर्ड कैसा है आपस में खेलते हुए, और जिस ग्राउंड पे ये वाला मैच खेला जाएगा उस ग्राउंड पे बैट्समैन ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं या बॉलर्स। साथ में गाइज मैं आपको इस वाले वीडियो में प्लेयर बैटल बताऊंगा जिसके बेस पर आप ये डिसाइड कर पाएंगे कि इस वाले मैच में ऐसा कौन सा बड़ा प्लेयर है अपन ड्रॉप कर सकते हैं। साथ में गाइज आपको इस वाले मैच की मैं दो टीम देने वाला हूं, एक टीम स्मॉल लीग की होगी और एक टीम होगी जो कि डिफरेंशियल होगी, जिसको यूज करके आप इस वाले मैच में ग्रैंड लीग में भी अच्छी रैंक लेके आ सकते हैं। तो गाइज आपके लिए ये वाला वीडियो एक शानदार वीडियो होने वाला है। तो अगर आपको चाहिए कि आप इस वाले मैच में भी एक अच्छी विनिंग कर सको, एक बेस्ट टीम बना सको, और साथ में गाइज मैं आपको इस वाले मैच में भी तीन की प्लेयर्स बताऊंगा जिसको अगर आपने अपनी टीम में ले लिया तो काफी हद तक आप इस वाले मैच में भी विन कर पाओगे, जैसा कि आपने लास्ट मैच में फाफ डु प्लेसिस और जॉश हेजलवुड को लेके विन किया था। इसके अलावा इस वाले वीडियो में भी गाइज हमेशा की तरह आप लोगों के लिए पचास हजार रुपए का फ्री गिव अवे रहेगा। गिव अवे का रूल गाइज देखिए बिल्कुल सिंपल सा है। इसी वीडियो के बीच में मैं गाइज कभी भी आपसे इसी मैच से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको comment सेक्शन में जाके देना है। बट आंसर देते समय गाइज तीन चीजों का आपको स्पेशली ध्यान रखना है जो जनरली आप रखते नहीं हो। एक तो वीडियो पे लाइक करना है। अब देखिए लाइक गाइज आप केवल गिव अवे के लिए मत करना, जो मैं आपको मेहनत करके जो वीडियो देने वाला हूँ, जो इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ उसके लिए भी कर देना। साथ में मेरा एक टेलीग्राम चैनल है जहां पे मैं गाइज हर मैच की बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड करता हूं आफ्टर टॉस। तो अगर आपको मैच की फ्री टीम चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ है sure expert support official name से। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो गाइज बहुत कुछ मिस कर रहे हो, एक लाख से ज्यादा यूजर्स ने ज्वाइन कर लिया है। तो जाना पहले वीडियो पूरा वॉच करिए, उसके बाद सीधा ज्वाइन कर लेना। और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल जरूर प्रेस कर देना ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे।
अब ये वाला मैच जो खेला जाएगा ना गाइज, ये DY Patil sports academy Mumbai में खेला जाएगा। और अगर यहाँ की मैं बाउंड्रीज की बात करूं तो यहाँ की गाइज जो बाउंड्रीज है वो काफी छोटी है, यहाँ पे बड़ा स्कोर बनता है, 170 प्लस का स्कोर बनता हुआ दिख सकता है। बट वानखेड़े स्टेडियम और डीवाई पाटिल स्पोर्ट्स एकेडमी में गाइज ये फर्क है कि यहाँ पे जो है ना पिच जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता जाता है थोड़ी सी स्लो हो जाती है, तो स्लो पिच पे थोड़ा सा बॉलर्स को एडवांटेज मिलता है। अब देखिएगा यहाँ पे अगर आप पहले बैट करो या सेकंड बैट करो वो चीज ज्यादा मैटर करती नहीं है। बट गाइस यहाँ पे एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे गाइस अगर आप देखोगे अगर लास्ट तीन चार मैचों में तो फास्ट बॉलर्स को गाइस यहाँ पे सबसे ज्यादा विकेट मिले, स्पिनर्स को यहाँ पे कम विकेट मिले। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा कि अगर स्पिनर्स को विकेट मिले हैं तो ऐसे कौन से स्पिनर है जो इस वाले मैच में विकेट ले सकते हैं, वो गाइज मैं अभी आपको बता दूंगा। बट एक चीज का आपको स्पेशली ध्यान रखना है कि यहाँ पे गाइज अब तीन चार पांच मैच हो चुके हैं तो कहीं ना कहीं गाइज पिच ब्रेक हो चुकी है, तो टर्न भी मिल सकता है, तो स्पिनर्स भी इफेक्टिव हो सकते हैं, जैसा कि मैक्सवेल को भी काफी अच्छा टर्न मिल रहा था इस वाले पिच पे। अब आप देखिएगा यहाँ पे लास्ट जो नौ मैच खेले गए ना उसमें गाइज आप क्लियरली देख सकते हैं कि पेसर्स को गाइज 64 विकेट्स मिले, स्पिनर्स को ओनली 36 विकेट मिले। बट आपको वो स्पिनर गाइज इस वाले मैच में लेके चलने हैं जो शानदार स्पिनर है, जो हर मैच में अच्छा कर रहे हैं, बट फास्ट बॉलर्स को थोड़ी सी इंपॉर्टेंस देनी है। और गाइज टेलीग्राम आप जरूर से ज्वाइन कर लेना, बार बार बोलूंगा आप लोगों को भी अच्छा नहीं लगेगा कि बार बार एक ही चीज बोलता है, बट मैं इसलिए बोलता हूं क्योंकि गाइज जो मैं अभी आपको फाइनल टीम दिखाऊंगा उसमें मुझे लगता है चेंज करना पड़ सकता है, इसलिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ है Sure Expert Support ऑफिशियल, बिल्कुल फ्री में ज्वाइन हो जाएंगे, जरूर से ज्वाइन कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना। अब देखिएगा यहाँ पे जो लास्ट तीन मैच इस वाले ग्राउंड पर खेले गए ना अभी इस आईपीएल में, 11 अप्रैल 2022 को मैच हुआ था गुजरात टाइटंस और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच, जिसमें गुजरात ने एक सौ बासठ बनाए, हैदराबाद एक सौ अड़सठ बना के चेस कर गया। इसके बाद यहाँ मैच हुआ 12 अप्रैल 2022 को चेन्नई और आरसीबी के बीच, चेन्नई ने 216 बनाए, आरसीबी 193 पे ऑल आउट हो गया। और तीसरा मैच हुआ गुजरात और राजस्थान के बीच, जिसमें 192 और 155 बने। तो कहीं ना कहीं गाइस यहाँ पे जो भी टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करने आती है वो एक बड़ा स्कोर डिलीवर करती है, तो थोड़ा सा आपको इस चीज का स्पेशली ध्यान रखना है। और गाइस अभी आपको मैं रिकॉर्ड बताऊंगा, आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा इस वाले मैच में विन करना, बट वीडियो गाइस पूरा वॉच करके जाना। आपसे छोटे भाई की एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप पूरा वीडियो वॉच नहीं करते फिर आपका लॉस होता है, रिक्वेस्ट है। और टेलीग्राम गाइस जरूर से ज्वाइन कर लेना, आपके comment सेक्शन में पिन किया हुआ है सबसे टॉप पे। और गाइस माई सर्किल ऐप को अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो इसको भी डाउनलोड कर लो, मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे पंद्रह सौ रुपए का इंस्टेंट बोनस मिल जाएगा। और साथ में यहाँ पे फर्स्ट डिपॉजिट कराते हो, कोड यूज करते हो ई एक्स पी दो हजार बाईस तो ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। रैंक वन आती है ग्रैंड लीग में तो एक करोड़ रुपए विन कर सकते हो। तो जल्दी से जाइए डाउनलोड करिए, बट इस एप्लीकेशन पे वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर ही खेलें।
अब देखिए गाइस इस वाले मैच में क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं मुंबई की तरफ से। मुझे लग रहा है मुंबई इस वाले मैच में कमबैक कर सकता है। रोहित शर्मा, ईशान किशन ओपन करेंगे, डिवॉल्ड ब्रेविस, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा ये मिडिल ऑर्डर में खेलेंगे। यहां तक इनकी कोई दिक्कत नहीं है। एक रोहित शर्मा है जिनके बल्ले से रन नहीं निकल रहे और ईशान किशन भी थोड़ा सा परफॉर्मेंस खराब है। इसके बाद Pollard, F Allen, Unadkat, Murugan Ashwin, Bumrah और टाइमिल मिल्स। मुझे लग रहा है इस वाले मैच में एक चेंज मुंबई की तरफ से हो सकता है। टाइमिल मिल्स की जगह रिलाई मैरिडिट को गाइस इस वाले मैच में खिलाया जा सकता है। लास्ट मैच में भी गई चांसेस थी बट नहीं खिलाया, बट इस वाले मैच में खिला सकता है। रिलाई मैरिडिट अगर इस वाले मैच में खेलता है तो आपको ग्रैंड लीग विन करा सकता है या नहीं गाइस, वो मैं अभी आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। इसके अलावा चेन्नई की तरफ से बात करूं तो रॉबिन उथप्पा और गायकवाड़ ओपन करेंगे। Moeen Ali, Rayudu, Shivam Dube middle order में आएंगे। रविंद्र जडेजा, धोनी, ब्रेवो, इसके बाद क्रिस जॉर्डन, तिशखाना और मुकेश चौधरी। अगर इनकी पूरी टीम में देखोगे तो एक क्रिस जॉर्डन है जो इनके बल थोड़ी सी बॉलिंग उस रिदम में लग नहीं रही, तो हो सकता है इस वाले मैच में आपको ड्वेन पैट्रियस भी खेलते हुए दिखे। अगर ड्वेन पैट्रियस ये वाला मैच खेलते हैं तो ये आपकी टीम में होना या नहीं होना चाहिए, ये गाइज मैं आपको अभी आगे बताने वाला हूं। तो बिल्कुल गाइज नजरें गड़ा के रखना, एक भी चीज स्किप मत करना क्योंकि क्रेडिट का इशू भी इस वाले मैच में रहेगा। कैसे मैनेज करना है गाइज वो अभी आपको आगे पता लग जाएगा। सबसे पहले गाइज विकेट कीपर सेक्शन में देखें तो मुंबई इंडियंस की तरफ से गाइज ईशान किशन ओपन करेंगे। इसका रिकॉर्ड गाइज जब ये चेन्नई के अगेंस्ट खेलता है तब बहुत अच्छा एवरेज है। पांच मैच में 170 रन बना चुका है 43 के एवरेज से। और डीवाई पाटिल स्पोर्ट्स एकेडमी में भी एक मैच खेला है, वहां पे 54 रन बनाए। लास्ट चार मैचों से बल्ले से रन नहीं निकल रहे, 13, 3, 26, 14। इस वाले मैच में मुझे लग रहा है ईशान किशन एक बढ़िया चॉइस हो सकता है, जरूर से आपको अपनी टीम में रखना है। कप्तान बनाना है, वाइस कप्तान नहीं बनाना। ये गाइस मैं अभी आपको कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन बताऊंगा तब बताऊंगा। एम एस धोनी की तरफ से बात करें तो 34 मैच खेले सामने वाली टीम के अगेंस्ट 34 के एवरेज से। वेन्यू पर चार मैच चौरासी रन और लास्ट तीन मैचों में 0, 3, 23। तो महेंद्र सिंह धोनी का भी रिकॉर्ड अच्छा है गाइस इस वाले सामने वाली टीम के अगेंस्ट में। मुंबई के गाइस बैटिंग सेक्शन की बात करें, अब सबसे बड़ी दिक्कत है कि रोहित शर्मा को लेके कि इस वाले मैच में ओपन करेगा। इस पूरे आईपीएल में गाइस एक पहला मैच था जहां पे 41 बनाए थे, उसके अलावा हर मैच में फॉर्म थोड़ी सी गड़बड़ा सी गई है। बट मुझे लग रहा है इस वाले मैच में ये ट्रम्प कार्ड साबित हो सकता है। जैसे फाफ डु प्लेसिस ने रन बनाए, मुझे लग रहा है इस वाले मैच में बल्ले से रन निकल सकते हैं। बट इस वाले ग्राउंड पर गई छह मैच में केवल चौदह की एवरेज से 82 रन बनाए, तो कहीं ना कहीं गाइस ये वाला वेन्यू रास नहीं आता। इसके अलावा सूर्य कुमार यादव की बात करें, नंबर चार पे खेलेगा। हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करूं 25 का एवरेज है, हर मैच में रन निकल रहे हैं बावन, अड़सठ, तियालीस, सैंतीस।
तो सूर्य कुमार यादव को तो ड्रॉप करने का सवाल बनता ही नहीं है, टीम का राइट हैंडेड बैट्समैन है। डिवॉल्ड ब्रेविस की बात करें, नंबर तीन पे आएगा, टीम का स्पिनर है। और देखिए गाइस ये प्लेयर है ना, इसको कोई मतलब नहीं है कितने विकेट गए, कहाँ गए, ये एक ही अंदाज में खेलता है, वो है मारो मारो मारो। और आप देख सकते हैं इकतीस, फोर्टी नाइन, एक विकेट, उनतीस रन। तिलक वर्मा की बात करें, लास्ट दो मैचों में 26 और 36 इस वेन्यू पर एक मैच खेला, इकसठ रन बनाए, तो कहीं ना कहीं तिलक वर्मा भी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए मुंबई के गाइज ये चार बैट्समैन है, अब चारों को तो आप रख नहीं सकते। कैसे टीम बनानी है गाइज, अभी आपको मैंने दो टीम दिखाऊंगा, आपको पता लग जाएगा कैसे टीम बनेगी। और इन चारों में से कौन सा बॉलर सीएसके का है जो इनको आउट कर सकता है, कौन से प्लेयर को, वो अभी प्लेयर बैटल से पता लगेगा। तो बिल्कुल गाइज वीडियो पे ध्यान रख लेना और गाइज लाइक कर दिया करो यार। चेन्नई के बैट्समैन की बात करें, ऋतुराज गायकवाड़ ओपन करेगा गाइज। मुंबई के अगेंस्ट इसका एवरेज बहुत अच्छा रहता है। आप देखिए गाइज यहाँ पे रिकॉर्ड, तीन मैच खेले गाइज मुंबई के अगेंस्ट, 92 रन बनाए 46 के एवरेज से, और लास्ट मैच में भी 73 बना के काफी अच्छी फॉर्म में आ चुका है। इसके अलावा रायडू की बात करूं, नंबर चार पोजीशन पे आएगा, सामने वाली टीम के अगेंस्ट 10 मैच पे 32 के एवरेज से दो सौ छप्पन रन है, वेन्यू पर पांच मैच एक सौ इक्कीस रन, चौबीस का एवरेज, तो छियालीस रन का लास्ट मैच में करके गया है। तो ऋतुराज गायकवाड़ और रायडू इन दोनों की फॉर्म आ चुकी है, लास्ट मैच में एक अच्छा कमबैक है। रॉबिन उथप्पा की बात करें, ओपन करेगा, 25 का एवरेज सामने वाली टीम के अगेंस्ट, वेन्यू पर 33 का एवरेज, और इस आईपीएल में दो फिफ्टी लगा चुका है, 88 और 50। उसके अलावा हर मैच में ज्यादा खास परफॉर्मेंस नहीं आया। शिवम दुबे नंबर पांच पे आएगा, दो मैच में 98 रन, और ये भी काफी अच्छा कर रहा है। तो गाइस इनके भी चारों बैट्समैन काफी अच्छे टच में लग रहा है। अब गाइस सबसे बड़ी दिक्कत है कि वहां भी अच्छे यहाँ भी अच्छे, तो कौन से बैट्समैन को अपन पिक करेंगे वो गाइस अभी आपको पता लग जाएगा, आप उसके लिए बिल्कुल भी परेशान मत हो। ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें अगर मुंबई की तरफ से, तो किरण पोलार्ड गाइस टीम का फास्ट बॉलर है और सामने वाली टीम के अगेंस्ट चौबीस मैच में पंद्रह विकेट निकाले, इस वाले वेन्यू पर पांच मैच एक सौ ग्यारह रन सात विकेट, लास्ट मैच में पच्चीस और दस। गाइस मुझे लग रहा है आज के मैच का ये पंट प्लेयर हो सकता है, आप नजर बना के रखना, इस वाले मैच में ये परफॉर्मेंस दे सकता है, ग्रैंड लीग का बढ़िया चॉइस है। एफ एलन जो कि टीम का स्पिनर है, लास्ट मैच में एक विकेट लिया था, ये भी गाइस काफी अच्छा कर सकता है, बट प्रीवियस सीजन में चार मैच में एक विकेट लिया था, इस चीज का भी आपको नोटिस में रखना है अपनी टीम बनाते समय। चेन्नई के ऑलराउंडर्स की बात करें, दो ऑलराउंडर आते हैं, रविंद्र जडेजा और मोइन अली। रविंद्र जडेजा की बात करें तो गाइस ये प्लेयर ऐसा है, अगर बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से, बॉलिंग से नहीं तो बैटिंग से, और अगर दोनों से नहीं तो फील्डिंग से पॉइंट हंड्रेड परसेंट स्कोर करा के देखे जाता है। आप देखिए लास्ट मैच में भी बाईस रन एक विकेट, उससे पहले तीन विकेट, तेईस रन एक विकेट, तो इस प्लेयर को तो ड्रॉप करने का सवाल बनता ही नहीं है। और मोइन अली के बल्ले से भी गई इस वाले सीजन में रन निकल नहीं रहे, लास्ट दो मैचों से केवल चार रन बनाए, और बॉलिंग से तो इस वाले आईपीएल में अभी तक एक भी विकेट नहीं लिया है। तो थोड़ा सा गाइस मोइन अली सरप्राइज कर रहा है अपनी बैटिंग से। और गाइस टेलीग्राम आप जरूर से ज्वाइन कर लेना अगर आपको हर मैच की बिल्कुल फ्री टीम चाहिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, comment सेक्शन में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ है sure expert support official name से, जरूर से ज्वाइन कर लेना गाइज, आपसे रिक्वेस्ट है। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो मुंबई का गाइज एक बॉलर है जो काफी ज्यादा इंप्रेस कर रहा है, उसका नाम है जयदेव उनादकट। और गाइज इस वाले पिच पे फास्ट बॉलर्स इफेक्टिव होते हैं, तो फास्ट बॉलर्स पे खास तौर से नजर बना के रखना। जयदेव उनादकट गाइज काफी अच्छा कर रहा है, लास्ट तीन मैचों में अब तक चार विकेट ले जा चुका है। और इसके अलावा यहाँ पे मुरुगन अश्विन की बात करें तो चेन्नई के अगेंस्ट केवल पांच मैच में दो विकेट निकाले, इस वाले वेन्यू पर एक मैच में जीरो विकेट। और जसप्रीत बुमराह को भी गाइज ये वाला वेन्यू थोड़ा बहुत रास आता है, वैसे तो परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है इसका पूरे टूर्नामेंट पे, बट फिर भी गाइज इस वाले वेन्यू पर एक मैच में तीन विकेट निकाले तो कहीं ना कहीं गाइज सरप्राइज कर सकता है, क्योंकि फास्ट बॉलर्स इफेक्टिव है। आप देख सकते हैं लास्ट मैच में भी हेजलवुड को इसी वाले पिच पे विकेट मिले थे। तो बुमराह और उनादकट ये दो स्पेशल बॉलर रहेंगे। और हो सकता है टाइमिल मिल्स की जगह इस वाले मैच में आपको यहाँ पे मुंबई की तरफ से रिलाय मैरिडेट खेलता हुआ दिखे। इसका रिकॉर्ड गाइज मैं अभी आपको बता दूंगा, मैरिडेट को आपको रखना है या नहीं रखना, आपको इससे इजी हो जाएगा। चेन्नई के बॉलर्स की बात करें तो देखिए दो बॉलर तो आप डेफिनेटली रख लेना, एक तो ड्वेन ब्रावो और एक यहाँ पे महेश तिशखाना। तिशखाना काफी अच्छा कर रहा है, लास्ट दो मैच में भी दो विकेट लिए थे, अब तक छह विकेट ले जा चुका है। और इस वाले वेन्यू पर दो मैच में चार विकेट। और वहीं अगर ब्रावो की बात करें, लास्ट मैच में तीन विकेट, उसके अलावा हर मैच में विकेट लेके गया है, काफी इंप्रेस किया है। क्रिस जॉर्डन अगर खेलता है तो आज के मैच का गाइस ये डिफरेंशियल पिक हो सकता है। जैसे लास्ट मैच में गई चमीरा ने उससे पिछले मैच में काफी एक्सपेंसिव रहा था, बट अगले मैच में दो विकेट लेकर गया था। वैसे ही अगर जॉर्डन भी खेलता है तो डिफरेंशियल हो सकता है, बट मुझे लग रहा है इस वाले मैच में ड्वेन पैट्रियस खेल सकता है। ड्वेन पैट्रियस साउथ अफ्रीका का एक अच्छा ऑलराउंडर है जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है, तो एक बढ़िया चॉइस वो भी बन सकता है। इसके अलावा मुकेश चौधरी की बात करें, हर मैच में एक विकेट की गारंटी देता है ये प्लेयर। तो अगर आपको एक विकेट चाहिए तो मुकेश चौधरी सर से संपर्क कर सकते हैं, या आपको एक विकेट <laughs> जरूर से निकाल के दे देंगे। यार गाइस यार लाइक वाइक कर दिया करो यार, बार बार बोलना पड़ता है। मुंबई की तरफ से देखिए गाइस इस वाले मैच में यहाँ पे कोई मुझे लग नहीं रहा कोई आता हुआ दिख रहा है, एक रिलाई मैरिडेट आ सकता है, बाकी कोई chance नहीं है। चेन्नई की तरफ से भी गाइस इस वाले मैच में आपको ड्वेन पैट्रियस खेलते हुए दिख सकते हैं। ड्वेन पैट्रियस का सामने वाली टीम के अगेंस्ट एक मैच में एक विकेट। और गाइस देखिए इस आईपीएल में दो ही मैच खिलाए थे इसको, दो दो मतलब चार विकेट लेकर गया था और बेंच पे बैठा रखा है। समझ से बाहर है, जॉर्डन की जगह पैट्रियस को लेकर आओ, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेगा, मेरा एक सजेशन है। बाकी गाइस उनकी इच्छा है, उनका डिसीजन लास्ट होता है। अब देखिए गाइस इस वाले मैच की मैं आपको प्लेयर बैटल दिखा रहा हूं, बहुत ध्यान से देखना है कौन सा बड़ा प्लेयर इस वाले मैच में आप ड्रॉप कर सकते हो। इसको देखे बिना तो आपको टीम बनानी ही नहीं है, इसके बेस पर ही डिसाइड होता है। रोहित शर्मा को गाइस इस वाले मैच में भी थोड़ा सा खतरा है। ड्वेन ब्रावो ने 72 बॉल्स में पांच बार आउट किया है, रविंद्र जडेजा ने 80 बॉलों के अंदर तीन बार आउट किया है। बट दिक्कत क्या है, ब्रावो और जडेजा का मिडिल ओवर्स में आएंगे बैटिंग करने, वो सॉरी बॉलिंग करने, और रोहित शर्मा ओपनिंग करेगा तो गाइस जब तक ये आए जब तक ये अपना गेम बजा सकता है। बट फिर भी गाइस जीएल में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं रोहित शर्मा को, पांच और तीन। इसके अलावा रविंद्र जडेजा ने गाइस सूर्य कुमार यादव को तीन बार आउट किया है 53 बॉलों के अंदर।
इसके अलावा रविंद्र जडेजा ने पोलार्ड को भी 53 बॉलों के अंदर तीन बार आउट किया है। तो कहीं ना कहीं गई जिस वाले मैच में रविंद्र जडेजा मुझे हावी होता हुआ दिख रहा है और रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव ग्रैंड लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। इसके अलावा रॉबिन उथप्पा को पोलार्ड ने गए यहाँ पे तीन बार आउट किया है बत्तीस बॉलों के अंदर। जयदेव उनादकट ने भी तेईस बॉलों के अंदर दो बार आउट किया है। तो रॉबिन उथप्पा को भी ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। बट जब आप इनको ड्रॉप करो तो अपनी टीम में पोलार्ड और उनादकट इन दो प्लेयर्स को तो डेफिनेटली अपनी टीम में रखना, इस चीज का आपको स्पेशली ध्यान रखना है। इसके अलावा ऋतुराज गायकवाड़ को मुरुगन अश्विन ने गाइस बारह बॉलों के अंदर एक बार आउट किया है। मोइन अली को भी मुरुगन अश्विन और बुमराह ने एक एक बार। अब देखिएगा जिस वाले मैच में जसप्रीत बुमराह ने रायडू को तैंतीस बॉलों के अंदर दो बार आउट कर रखा है। तो आप देख सकते हैं अंबाती रायडू भी थोड़ा सा रडार पे है और पोलार्ड ने गाइस एम एस धोनी सर को तीन बार आउट किया है और बुमराह ने यहाँ पे तीन बार आउट किया है। तो कहीं ना कहीं गाइस कुछ बॉलर है जो इस वाले मैच में अच्छा कर सकते हैं, जिसमें एक तो जयदेव उनादकट लग रहा है जो इंपॉर्टेंट बन सकता है, ड्वेन ब्रावो इंपॉर्टेंट लग रहा है, इसके अलावा मुरुगन अश्विन और बुमराह, ये कुछ बॉलर है अच्छा कर सकते हैं। और कुछ बैट्समैन है जिनको ड्रॉप कर सकते हैं, एक तो Rohit Sharma, Surya Kumar Yadav, Robin Uthappa, Rayudu. But guys ये चीज हर बार पॉसिबल हो इसकी भी गाइज मैं आप लोगों से कोई गारंटी लेता नहीं हूं, क्योंकि कहीं ना कहीं गाइज कभी ना कभी चेंजेस होते रहते हैं, ठीक है। बट काफी हद तक ये चीजें पॉसिबल है। गाइज अभी फ्री गिव अवे का क्वेश्चन आने वाला है, आप लोग बहुत देर से वेट कर रहे हो, मुझे पता है, अभी आने वाला है। और अभी आपको दो टीम दिखाऊंगा, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन दिखाऊंगा। वीडियो तो गाइज आपको स्किप करना ही नहीं है। अब देखिए गाइज आप लोगों के दिमाग में चल रहा होता है कि यार मैं स्टार्टिंग ओवर्स और डेथ ओवर्स कौन कराएगा, क्योंकि जो लास्ट ओवर्स होते हैं ना वहां कहीं ना कहीं बैट्समैन मारने को दौड़ता है और वहां पे विकेट सबसे ज्यादा गिरते हैं। मुंबई की तरफ से बात करें तो डेथ ओवर्स में आएंगे जयदेव उनादकट, जसप्रीत बुमराह और टाइमल मिल्स। अगर टाइमल मिल्स खेलता है तो ये लास्ट ओवर्स करा सकता है। और चेन्नई की तरफ से आएंगे ड्वेन ब्रावो और क्रिस जॉर्डन। मुझे लग रहा है क्रिस जॉर्डन की जगह ड्वेन प्रेटोरियस भी खेल सकते हैं। आपने देखा था लास्ट मैच में ड्वेन ब्रावो ने लास्ट ओवर्स में विकेट निकाले थे और उनादकट ने भी ऐसा ही किया था। तो कहीं ना कहीं जो लास्ट ओवर्स में आता है वो इंप्रेसिव रहता है। और पावर प्ले में आएंगे यहाँ पे तिलक वर्मा, जयदेव उनादकट और मुरुगन अश्विन, और यहाँ पे आएंगे मुकेश चौधरी और महेश तीक्षणा। तो इन बॉलर्स पे आपको खास तौर से नजर बना के रखनी है अपनी टीम बनाते टाइम। अब गाइस आपको इस वाले मैच के ना मैं दो टीम दिखा रहा हूं, एक टीम आपको स्मॉल लीग में यूज करनी है और जो दूसरी टीम है ना गाइस वो डिफरेंशियल टीम है। आप चाहो तो स्मॉल लीग में, आप चाहो तो ग्रैंड लीग में भी यूज कर सकते हैं। वो थोड़ी सी अलग हटके टीम है। ये वाली टीम एक सेफ टीम है जिसके साथ आप जा सकते हैं। बहुत दिमाग से गाइस मैंने टीम बनाने की कोशिश की है, बट फिर भी अगर आपको लगता है इस वाली टीम में आपको चेंज करना चाहिए तो आप जरूर करिए। जो मैंने आपको रिकॉर्ड डेटा बताया है उसके बेस पर अपनी टीम बनाए, आप बढ़िया टीम बनाओगे। यहाँ पे बात करें तो मैंने रखा है ईशान किशन को विकेट कीपर सेक्शन में, यहाँ पे रखा है सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा और डिवॉल्ट ब्रेविस।
ये मुझे लग रहा है मुंबई की तरफ से कंप्लीट बैट्समैन है, इसमें एक की कमी है तिलक वर्मा की, उसको भी मैंने अभी यूटिलाइज किया है। कैसे किया है वो भी बताऊंगा। यहाँ पे रखा है ऋतुराज गायकवाड़, रॉबिन उथप्पा और अंबाती रायडू। ये तीन बैट्समैन हैं जो चेन्नई की तरफ से ज्यादातर हर मैच में रन बना के दे रहे हैं। यहाँ पे क्या चेंजेस हो सकता है, रॉबिन उथप्पा की जगह आप शिवम दुबे को भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि रॉबिन उथप्पा का रिकॉर्ड थोड़ा सा खराब है, सामने वाली टीम के पास वो बॉलर है जो इनको आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे उथप्पा की जगह आप शिवम दुबे को भी लेके आ सकते हैं जो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है। यहाँ पे रविंद्र जडेजा को रखा है मैंने अपने ऑलराउंडर में, यहाँ पे ड्वेन ब्रावो और जयदेव उनादकट, क्योंकि पिच पे काफी हद तक इस पेसर्स के लिए मदद होगी, इसलिए ब्रावो और यहाँ पे उनादकट और यहाँ पे रखा है महेश तीक्षणा को। तो गाइस ये मेरी पहली टीम है जो आप इस वाले मैच में यूज कर सकते हैं, एक सेफ टीम है। अब इस वाली टीम में क्या चेंजेस करके अपन ग्रैंड लीग और डिफरेंशियल टीम बना सकते हैं या अपनी ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक लेके आ सकते हैं, गाइस वो टीम मैं अब आपको दिखाता हूं। अब देखिए गाइस इस वाले मैच की मैं आपको दूसरी टीम दिखा रहा हूं। इस वाली टीम में गाइस मैंने क्या करा है आप देखिए समझिए। अगर मान लो चेन्नई का आज के मैच में टॉप ऑर्डर जल्दी आउट हो जाता है, अब टॉप ऑर्डर में कौन कौन आउट होगा, एक तो रॉबिन उथप्पा, ऋतुराज गायकवाड़ ये जल्दी आउट हो जाते हैं, रायडू जल्दी आउट हो जाता है, तो फिर मिडिल ऑर्डर के प्लेयर्स है जो इसके इस वाले मैच में रन बना के दे सकते हैं। अब मिडिल ऑर्डर के कौन कौन से प्लेयर है, एक तो महेंद्र सिंह धोनी है जो नीचे बैटिंग करने आएगा, एक शिवम दुबे है जो नीचे बैटिंग करने आएगा, एक मोइन अली है। ये तीन बैट्समैन है जो आपके लिए काफी हद तक डिफरेंशियल हो जाएंगे इस वाले मैच में। इसके अलावा रोहित, यहाँ पे मैंने किसको रखा है, मान लो रोहित शर्मा की फॉर्म आज के मैच में भी नहीं आती है, ईशान किशन भी जल्दी आउट हो जाता है, तो फिर रन कौन बनाएगा, सूर्य कुमार यादव और तिलक वर्मा, ये दोनों का मिडिल ऑर्डर में आकर अच्छी बैटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे पोलार्ड और यहाँ पे एफ एलन, एफ एलन भी गाइस बैटिंग कर सकता है, आपको बता दूं, अगर आपको नहीं पता तो आपको बता दूं एफ एलन भी एक अच्छी बैटिंग कर सकता है। और बॉलिंग सेक्शन से मैंने किसको रखा है यहाँ पे, ड्वेन ब्रावो, महेश तीक्षणा, ये दो बॉलर तो गाइस देखो चेन्नई के सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर है, इनको तो ड्रॉप करना ही मत। यहाँ पे रखा है जसप्रीत बुमराह और मुरुगन अश्विन। बुमराह मुझे लग रहा है इस वाले मैच में गुमराह कर सकता है चेन्नई के प्लेयर्स को, इस वाले मैच के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसलिए जसप्रीत बुमराह। तो काफी डिफरेंशियल टीम है ये वाली भी, तो आप ये वाली टीम भी यूज कर सकते हो, बट इसको जीएल में करना, एसएल में गाइस ये थोड़ी सी मेरे को लग रहा है इस वाले मैच में रिस्की टीम हो जाएगी, तो थोड़ा सा इसको एसएल से थोड़ा सा बचा के रखना। मैंने दोनों टीम दिखा दी। अब कप्तान वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट चॉइस है गाइस इस वाले मैच के लिए, वो भी अपन बात कर लेते हैं। उससे पहले गाइस अगर आपने माई सर्किल ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो गाइस पांच रीजन है इसको डाउनलोड करने के, आपको समझा देता हूँ पांच रीजन क्या क्या है। सबसे पहले तो अगर आप इसको मेरे लिंक से डाउनलोड करते हो और अगर आप यूज करते हो EXP 2022 कोड, तो जितना आप डिपॉजिट करोगे उसका 20% एक्स्ट्रा कैश मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हो, रैंक वन पे आते हो तो एक करोड़ रुपए विन कर सकते हो। साथ में यहाँ पे गाइस आप वीवीएस लक्ष्मण सर के साथ खेलते हो, उनको हराते हो तो फाइव मल्टीप्लाई विनिंग कर सकते हो। बहुत ही लो क्रेडिट इशू है, इजीली टीम बनती है, तो जाइए जल्दी से डाउनलोड करिए।
बट इस वाली एप्लीकेशन पे वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेलें। अब देखिएगा इस वाले मैच का गिव अवे का क्वेश्चन भी आप लोगों से मिस चल रहा है। गिव अवे का क्वेश्चन क्या है गाइस, आपको क्या लगता है इस वाले मैच में स्टार्टिंग छह ओवर में, इस वाले मैच में स्टार्टिंग छह ओवर में चेन्नई सुपर किंग्स कितने रन बना सकता है? आपको क्या लगता है इस वाले मैच में चेन्नई सुपर किंग्स स्टार्टिंग छह ओवर में कितने रन बना सकता है? दस के गैप में आंसर देना है। अगर आपको लगता है बीस से तीस तो बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, पचास से साठ, ऐसे करके आप दस के ब्रैकेट में आंसर देना है। जिस भी भाई का आंसर सही होगा, बहुत लोगों के मैसेज आते हैं कि भाई हमने आंसर सही दिया था बट प्राइस नहीं मिला। देखिए गाइस भाई प्राइस मिल रहा है, बट प्राइस उनको मिल रहा है जिन्होंने वीडियो पे लाइक कर रखा होगा, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन के घंटे दबा के ऑल प्रेस कर रखा होगा, वीडियो पूरा वॉच कर रखा होगा और साथ में टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कर रखा होगा, क्योंकि टेलीग्राम पे जब आप ज्वाइन होते हो तो हमारे पास वहां पे रिकॉर्ड आ जाता है कि हाँ इस बंदे ने देखा था, इसलिए गाइस उसको जरूर से ज्वाइन करना। डिस्क्रिप्शन में, comment सेक्शन में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ है Sure Expert Support ऑफिशियल, तो जरूर से आपको ज्वाइन कर लेना है। अब देखिए गाइस कप्तान वाइस कप्तान के लिए अगर मैं इस वाले मैच में बात करूं तो कप्तान वाइस कप्तान के लिए गाइस यहाँ पे आज के मैच में डिसाइड करना बड़ा मुश्किल है कि कौन बढ़िया चॉइस रहेगा आज के मैच के लिए। आज के मैच के लिए गाइस कप्तान वाइस कप्तान के लिए आप यहाँ पे ब्रेवो को भी ट्राई कर सकते हो या फिर ऋतुराज गायकवाड़ भी बढ़िया चॉइस है, ईशान किशन एक बढ़िया चॉइस है। बाकी गाइस अगर कप्तान वाइस कप्तान में अगर कुछ चेंज करना होगा ना तो मैं आपको लाइव एनालिसिस में आऊंगा ना शाम को छह साढ़े छह, वहां बता दूंगा किसको बनाना है या फिर टेलीग्राम पे अपडेट दे दूंगा, आप जरूर से ज्वाइन करके रखना। तो गाइस आप उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। मेरा वीडियो गाइस हमेशा से इंफॉर्मेटिव रहता है, एजुकेशन पर्पज से रहता है। आप लोग गाइस मेरे वीडियो को इतना टाइम देते हो, प्यार देते हो, उसके लिए आप सभी भाइयों का धन्यवाद। और गाइस मेरे रीजन से अगर आप किसी का लॉस होता है तो उसके लिए माफी चाहता हूँ, बट गाइस मेरी कोशिश रहती है आपको हर वो चीज दूं जो आपको एक अच्छे टीम बनाने में मदद करे। बट गाइज आप अपनी टीम खुद की बेस्ट बना सकते हो, कॉपी पेस्ट मत करिए। जो मैं आपको रिकॉर्ड डेटा बताता हूँ उसके बेस पर टीम बनाइए, पिच को थोड़ा सा एनालिसिस कीजिए ताकि आप एक बेस्ट टीम बना सको। बाकी हार जीत देखो गाइज चलती रहती है, अगर आप यहाँ पे खेल रहे हो तो हार भी मिलेगी जीत भी मिलेगी, बट हिम्मत होके लड़ना है, ठीक है। तो ऐसे ही वीडियो वॉच करें और कहीं जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करके जाना, ठीक है भाइयों, नमस्कार।